पूरे देश भर में सेकेंड लॉकडाउन है और लोग काफ़ी इस लॉकडाउन का पालन कर रहे हैं, सोशल डिस्टेंस का भी ख्याल रख रहे हैं। जगह जगह पे जो प्रशासन है वो छिड़काव भी करा रही है, सैनिटाइज भी करा रही है गांव को कि ताकि कोरोना जैसी महामारी से बचाया जा सके। और अभी हम पहुंचे हुए हैं सहलौर पंचायत में। आपको बताते चले कि यहाँ से भी एक पॉजिटिव मरीज मिला हुआ था और उसके बाद से गांव के जो मुखिया हैं संजय सिंह, जो विधायक पुत्र भी हैं, स्वयं ये आज अपने कंधों पर सैनिटाइज मशीन को लेकर के और निकल पड़े। आप देख सकते हैं किस तरह से संजय सिंह मुखिया यहाँ पे गांव के एक एक छोटी छोटी गली को जा कर के या छोटे छोटे जो घर हैं, मकान हैं, सभी जगह जाकर ये स्वयं सैनिटाइज कर रहे हैं। आप देख सकते हैं तमाम तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं कि घूम घूम कर जो संजय सिंह जो मुखिया हैं ये खुद स्वयं जा कर के और इस तरह से सैनिटाइज करने का काम कर रहे हैं। तो ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं सहलौर पंचायत से कि आप देख सकते हैं अभी इस तरह की तस्वीर आपने कभी नहीं देखी होगी कि स्वयं किसी पंचायत का मुखिया अपने हाथों में सैनिटाइज मशीन लेकर के और पंचायतों में छिड़काव या उस गांव को, उस पंचायत को सैनिटाइज कर रहा हो। लेकिन यह एक मिसाल कायम कर रहे हैं संजय सिंह सहलौर पंचायत के जो मुखिया हैं। हम कुछ लोगों से बात करेंगे कि आप इसी पंचायत के रहने वाले हैं।
हाँ इसी पंचायत के रहने वाले हैं।
तो ये जो अ, कौन है ये आपके जो यहाँ पे इस पंचायत के कौन है ये?
मुखिया हैं।
तो ये अपने हाथों सैनिटाइज कर रहे हैं, कैसा लग रहा है इस तरह का?
अच्छा है बढ़िया है।
जी। तो आपके गांव से तो पॉजिटिव मरीज भी मिले हुए थे,
हाँ हमारे पंचायत में सहलौर में मिले हुए थे।
तो लॉकडाउन का आप लोग पालन कर रहे हैं?
हाँ पालन कर रहे हैं।
आ, कुछ और भी लोग यहाँ पे मौजूद हैं, आप बताइए क्या कहना चाहेंगे? संजय सिंह एक कोरोना फाइटर की तरह काम कर रहे हैं, स्वयं कंधा पर लेकर के, क्या कहेंगे?
ठीक कर रहे हैं।
जी। कभी आपने देखा है कि इस तरह से मुखिया अपने कंधों पर लेकर के कोरोना फाइटर की तरह और आप लोगों के लिए सेवा करना इस तरह से?
नहीं नहीं देखे हैं।
इस तरह कभी नहीं देखे हैं।
कभी नहीं देखे थे।
अपना नाम बता दीजिए।
शत्रुघ्न शाह।
तो जाहिर तौर पे लोगों का कहना है कि इस तरह से कोई भी अभी तक हम लोग भी नहीं देखे देखे हैं कि कहीं भी कोई मुखिया सैनिटाइज मशीन लेकर के कंधों पे इस तरह से और काम कर रहा हो, लेकिन कोरोना फाइटर की तरह संजय सिंह मुखिया काम कर रहे हैं। आप देख सकते हैं, हम आपको फिर से एक बार तस्वीर दिखाएंगे, कुछ और लोगों से हमारी बातचीत होगी, लेकिन आप देखिए कि गांव की गलियों में जा जाकर और सैनिटाइज करने का काम कर रहे हैं। हम कुछ दूर तक चलेंगे और वहाँ से भी हम दिखाएंगे कि कैसे ये सैनिटाइज कर रहे हैं। देखिए संजय सिंह स्वयं आपको बताते चले कि ये सहलौर पंचायत वही पंचायत है जहां से एक कोरोना पॉजिटिव मरीज मिला हुआ था और उसके बाद से इस गांव को आ, प्रशासन ने चारों तरफ से सील करा दिया था और उसके बाद से ही आ, यहाँ के जो मुखिया हैं वो खुद कंधों पे लेकर के निकल गए। कुछ लोग यहाँ पर स्थानीय लोग मौजूद हैं, क्या कहना चाहेंगे आपके मुखिया इस तरह से क्या कर रहे हैं बताइए?
बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ये सेनिटाइज कर रहे हैं कोरोना के बहुत बढ़िया कर रहे हैं।
जी।
जी।
तो स्वयं अपने से ये कर रहे हैं,
ठीक है बहुत बढ़िया कर रहे हैं ठीक कर रहे हैं।
ठीक कर रहे हैं, आगे भी इस तरह से होते रहना चाहिए बीमारी से बचने के लिए।
एकदम ज़रूरी बहुत बढ़िया।
कुछ और लोग मौजूद हैं हमारे साथ, इस पंचायत के बीडीसी हैं, इनसे हम बात करेंगे कि इनका क्या कहना है। हालांकि ये लोग भी लगे हुए हैं, जनप्रतिनिधि हैं, तो इस मुद्दे पे इनका क्या कहना है, किस तरह से सैनिटाइज किया जा रहा है, कौन लोग करें, ये जानना चाहेंगे।
हमारे माननीय मुखिया जी जो सहलौर पंचायत के एक युवा मुखिया हैं, वो बहुत ही अपने अच्छे तरीके से हमारे अपने पंचायत को सैनिटाइज कर रहे हैं। ये क्या कहते हैं, कोरोना फाइटर से भी आगे बढ़ के काम कर रहे हैं।
अच्छा, तो आज आज जी जी
ये बहुत सराहनीय बात है। ऐसा मैं कभी किसी मुखिया को आज तक मैं पेपर या टीवी में नहीं देखा हूँ जो ऐसे काम करें।
जी
ये बहुत सराहनीय काम है।
और आप भी जनप्रतिनिधि हैं, तो आप लोग किस तरह से अपने पंचायत के लिए काम कर रहे हैं? कोरोना पॉजिटिव मरीज भी मिला हुआ था, बीडीसी भी आप हैं।
जी सर, तो मैं माननीय मुखिया जी संजय जी के सहयोग से जितने माने जो भी क्या जिला के पदाधिकारी हैं, जो भी यहाँ का सुख सुविधा के लिए, चाहे कोरोना को महामारी के रोकने के लिए जो भी कारगर उपाय हैं, हमारे यहाँ हमारे पंचायत में हर एक अफसर से लेकर और कोरोना फाइटर से लेकर और दवा छिड़काव से लेकर सारी चीज़ें उपलब्ध हो गई है।
जी। जी।
हमारे माननीय मुखिया जी के क्या कहते हैं, माने मेरा नाम अवधेश कुमार है, बी डी सी सहलौर।
अपना नाम बता दीजिए आप। देखिए, बीडीसी है सहलौर के, और इन्होंने कहा कि कोरोना फाइटर से भी ऊपर हट करके ये काम कर रहे हैं। जाहिर तौर पे इनको ATN LIVE सैल्यूट करता है, सलाम करता है कि इस तरह से कोरोना फाइटर बन करके और स्वयं कंधों पे जो सैनिटाइज मशीन है उसको लेकर के और अपने पंचायत में जा रहे हैं और काम कर रहे हैं। अब हम संजय सिंह से ही स्वयं बात करेंगे कि संजय जी, हालांकि पंचायत में भी आपके लोग मिल जाएंगे, मजदूर मिल जाएंगे, लेकिन ऐसी क्या बात हो गई कि स्वयं आप अपने कंधों पे एक कोरोना फाइटर की तरह और मशीन को लेकर निकल पड़े हैं सैनिटाइज करने के लिए पूरे पंचायत को?
सबसे पहले अपने हाथ से सैनिटाइज करने का मतलब मेरा यह है कि हम, हमको देख करके लोगों में जागरूकता पैदा हो और लोग इससे जागरूक हो, क्योंकि जब मुखिया जी कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते हैं।
जी। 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 जी जी।
इसीलिए हम अपने हाथ से सैनिटाइज के करने का काम कर रहे हैं कि हमारी जो जनता है पंचायत की, खुद हम लोग साथ मिलके काम करें और इस कोरोना जैसे महामारी से मिलजुल कर लड़ें, कोई भी अफवाह में नहीं पड़े, साथ मिलकर काम करें, इसी में सबकी भलाई है।
जी। जी जी जी।
वैसे हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का भी का आह्वान है कि इसमें सोशल डिस्टेंस बना के रहना है। और यही मेरा कहना।
तो ये मशीन क्या प्रशासन की तरफ से आपको मिला या स्वयं आप अपने से निजी पैसे से खरीद कर पंचायत की सेवा करने में लगे हैं इस महामारी को भगाने के लिए?
और ये तो मेरा निजी ही मशीन है, बगल में एक सब्जी उब्जी का काम घर पे जैसे ये होता है, उसके लिए मशीन मिला हुआ था।
जी। जी। जी जी।
तो था तो सोचे कि हम इसी से जहाँ पे गाड़ी नहीं आ पा रही थी, ऐसे मेरा एनडीआरएफ के टीम द्वारा सैनिटाइज किया गया है मेरे ये जो बचा हुआ था, जो जैसे यहाँ पे गाड़ी नहीं आ पाई थी, तो सोचा कि इसको हम कर देते हैं कि लोगों में भी विश्वास रहे, लोग डरे नहीं, ये नहीं सोचे कि हमारे यहाँ सैनिटाइज नहीं हुआ है तो बीमारी यहाँ भी आ सकती है।
लेकिन उसके बावजूद भी इस तरह जी। जी।
इसके लिए हम सोचे कि इसी से हम
तो यह माना जाए कि इस पंचायत के मुखिया अब कोरोना फाइटर बन चुके हैं।
जी, मेरा तो कभी भी हम फाइटर के रूप में काम कर रहे हैं और कभी भी करेंगे, ये मेरा यही उद्देश्य है लाइफ में।
जी। जी जी।
मेरा अब तो कुछ मेरा सोच यही है कि लोगों का सेवा करना है और हमेशा करते रहेंगे। इससे ज़्यादा मेरे लिए खुशी की कोई बात नहीं।
आ, अपने पंचायत के किन किन इलाकों में आप जा रहे हैं और आ, ये छिड़काव कर रहे हैं, जाकर के सैनिटाइज करने का काम कर रहे हैं?
अभी हम जहाँ जहाँ एन डी आर एफ के टीम के द्वारा छिड़काव हुआ है, उसके अलावा जहाँ भी जैसे गली है जहाँ पे गाड़ी नहीं गया हो, वहाँ को चिन्हित कर कर के हम अपने से भी खुद से और लोगों के साथ मिलजुल कर सैनिटाइज करने का काम करेंगे।
जी जी।
अभी यही मेरा।
तो ये सिलसिला यानी कि कुछ दिनों तक चलता रहेगा, आपके द्वारा इस तरह से सैनिटाइज किया जाएगा गांव को, एक एकदम कोरोना फाइटर की तरह आप काम करते रहेंगे, यह माना जाए?
जी जी, एकदम बिल्कुल। हम कहीं से भी लोगों के, हमारे पंचायत की जब भी सम्मानित जो भी ग्रामीण जनता है, मैं उनके अंदर कहीं से भी डर पैदा होने नहीं दूंगा। मेरा यही उद्देश्य है, जो लगे कि जिससे लोगों में विश्वास जगे जिस चीज़ से, मैं उस चीज़ को काम करने का काम करूँगा। और लगातार मेरा प्रयास रहेगा कि जहाँ भी छूटा हो घर, वहाँ हम जाके खुद से करें। यही मेरा उद्देश्य है।
सिर्फ आप सैनिटाइज कर ही कर रहे हैं या फिर गरीबों की असहाय की सेवा के लिए कुछ राशन पानी की भी व्यवस्था करा रहे हैं?
देख लीजिए, ऐसे सरकार की तरफ से भी जो जो राशन कार्ड धारी हैं उनको प्रति यूनिट पाँच के जी फ्री में अनाज, एक एक हज़ार रुपया भी दिया जा रहा है। और हम अपने स्तर से भी जहाँ दिख रहा है कि कोई गरीब हो जिसको राशन कार्ड नहीं है, उसको हम अपने तरफ से अनाज देने का काम कर रहे हैं। वही मेरा काम अभी चल रहा है, आगे भी चलता रहेगा।
तो आपने देखा कि ये थे संजय सिंह जो सहलौर पंचायत के मुखिया हैं और कोरोना फाइटर की तरह काम कर रहे हैं। जाहिर तौर पे इनके जैसे लोगों से और भी पंचायत के मुखिया को सीख लेनी होगी और उन्हें भी इस तरह से कोरोना फाइटर बनकर अपने पंचायत के लोगों के लिए कोरोना जैसी महामारी को दूर करने के लिए बीच सड़क पे उतरना होगा, तब जा कर के इस कोरोना जैसी महामारी से जंग इस देश की जनता जीतेगी, गांव के लोग जीतेंगे और फिर पंचायत के लोग जीतेंगे और फिर हमारा जो भारत होगा वो जीतेगा और कोरोना को हम लोग भगाने में कामयाब हो गए। हालांकि संजय जी से कुछ और बात करेंगे कि ये संजय जी बताया जाए कि प्रशासन की तरफ से आपको किस तरह का सहयोग मिल रहा है, क्योंकि आपके गांव में एक पॉजिटिव मरीज भी मिला हुआ था, उसके बाद से कुछ लोगों में डर व्याप्त हो गया था।
देखिए, सबसे पहले प्रशासन की तरफ से तो बहुत ही सहयोग मिल रहा है। हमारे डीएम सर हैं, जो कि बहुत ही एक्टिव पर्सन हैं, जो कि हमारे पंचायत के लिए, सिवान के लिए काम कर रहे हैं।
जी।
हमारे S D S D P O sir हैं, जितेंद्र जी, और एस डी ओ सर हैं, जो कि लगातार हमारे पंचायत में विज़िट उनका हो रहा है और एक एक चीज़ को ध्यान में रखते हुए सबको ख्याल रखा जाए।
पूरी तरह से मॉनिटरिंग कर रहे हैं लोगों लोग।
जी सर जी, मैं उनको धन्यवाद देना चाहता हूँ, जो कि मेरे पंचायत के लिए इतना कर रहे हैं इस स्थिति में।
जी जी। चलिए इसी तरह से और लोग सीख लें और कोरोना फाइटर की बन बनकर इनके तरह बन करके और काम करें और कोरोना को भगाने का काम करें। हमारे सहयोगी आशीष कुमार गोलू के साथ चंदन कुमार, सहलौर, सिवान।